Students, water supply and sanitary work का ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, septic tank बहुत ही इंपॉर्टेंट है, लगभग हर बार ही आया है। तो यहाँ पर हमें जो है पूरा क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए नहीं आता है, कुछ पार्ट आता है, जैसे ब्रिक वर्क पूछ लेगा, स्लैब पूछ लेगा, पीसीसी पूछ लेगा, ठीक है, डायमेंशन दे दिया रहता है, फिगर भी हो सकता है नहीं दिया रहेगा। तो हम क्या है क्वेश्चन को पूरा समझ लेते हैं फिगर के साथ, तो हमारा कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा कि कैसे कौन सा डायमेंशन कहाँ पे कैसे यूज होता है, ठीक है। तो हमारा अर्थ वर्क स्टार्ट करते हैं septic tank की। मेन septic tank और सोक पिट दोनों हैं इसमें। तो septic tank के लिए जो हमारा अर्थ वर्क है वो 280 लेंथ है। लेंथ कैसे 280 आई है, देखिए हमारा यहाँ से अंदर से अंदर 200 दिया हुआ है, इसका मतलब यहाँ से यहाँ तक हुआ 200 और 30 और 30 60 हुआ तो हो गया 260, और इधर का 10 सेंटीमीटर इधर बाहर बढ़ा हुआ है, 10 सेंटीमीटर इधर बाहर की ओर बढ़ा हुआ है, तो इस तरह हुआ हमारा 280। 170 जो है इसकी ब्रिड्थ है, तो ब्रिड्थ यहाँ से यहाँ तक देखिए 90 है, और इस जहाँ पे 90 ख़त्म हो रहा है वहाँ के बाद 40 ये इंड तक है इस साइड, और 40 इस साइड भी होगा, तो 40 40 80, 80 और 90 70, 170, ठीक है। और हाइट जो है 195 कैसे है दिया हुआ है, 140 ये हमारी ये बीच वाली हाइट है, 140 यहाँ से यहाँ तक। उसके बाद यहाँ से ये देखिए 5 सेंटीमीटर और बढ़ा है, ये जो इनलेट का बॉटम है, तो यहाँ से यहाँ तक 5 और फिर ये ऊपर वाला 30, यानी 30 5 35 और 40 75, 175 हुआ। और इसके बाद ये इधर का 20 सेंटीमीटर जो है सीसी है ये सीमेंट कंक्रीट, तो 95 हुआ, वही चीज़ यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। अब नेक्स्ट आता है हमारा सोक पीट में जो हमारा अर्थवर्क हुआ है, कहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक, यानी हम अभी पहले 3 मीटर के लिए निकाल रहे हैं। क्यों? क्योंकि इधर का डाया अलग है, देखिए यहाँ तक की खुदाई हुई है, इतना चौड़ा है, और नीचे का डाया अलग है। तो हम ऊपर वाले का जो निकालेंगे उसके लिए अर्थवर्क जो है यानी 3 मीटर तक के लिए, तो ये लिखा हुआ है soak pit up to 3 metre depth. इसका जो है सर्कुलर सेक्शन है, तो हम एरिया इंटू हाइट कर देंगे। एरिया हमारा पाई इंटू डाया का स्क्वायर अपॉन 4, तो डाया जो है यहाँ पर 2 है, तो डाया कैसे 2 हो रहा है ये देखिए, 100 अंदर से अंदर है, उसके बाद ये 20 और ये 20 40, और यहाँ पे 15 और इधर 15 30, यानी कि एक 40 और 30 एक 70, और फिर यहाँ पे 30 बढ़ रहा है, 15 इधर का 15 इधर का, तो इस तरह से हुआ। मैंने यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है 100 plus forty plus thirty plus forty, sorry thirty, तो इस तरह से हमारा हुआ 200, ठीक है। तो 2 का square upon four into three क्या है, हाइट है, इसकी हाइट देखिए यहाँ से ये 50 और इधर का 250, 300 हो गया, क्वांटिटी आ गई। नेक्स्ट है सोक पिट लोअर पोर्शन का। लोअर पोर्शन में देखिए यहाँ पर डाया कितना है, 100 है, ये वाला पोर्शन डाया 100 है, उसके बाद 20 इधर का और 20 इधर का, ओवरऑल जो है 40, लेकिन हम क्या है सेंटर, अच्छा अर्थ वर्क ही निकाल रहे हैं तो पूरा ही लेना पड़ेगा बाहर से बाहर, तो हमारा एक चालीस ये है 140, ठीक है, 100 अंदर से अंदर है, 20 इधर का और 20 इधर का, तो हमारा हो गया एक चालीस, वन पॉइंट फोर का स्क्वायर इंटू हाइट जो है बीस सेंटीमीटर का है ही, ये देखिए इधर दिखा हुआ दिख रहा है। तो हमारा हो गया क्वांटिटी इतनी आ गई, टोटल हमारा अर्थ वर्क इतना हो गया। ठीक, नेक्स्ट है सीमेंट कंक्रीट फाउंडेशन में जहाँ जितना भी हम अर्थ वर्क करते हैं उतना ही हमारा पीसीसी होता है, लेकिन सोक पिट में पीसीसी नहीं होता है, ये हमें मालूम है। तो हम सिर्फ septic tank में पीसीसी निकालेंगे, सीमेंट कंक्रीट का फ्लोरिंग एक तीन छः रेशियो दिया है स्पेसिफिकेशन। तो फाउंडेशन है एक नंबर, फाउंडेशन में नीचे वाला होगा, जितना अर्थ अर्थ वर्क है हमारा दो अस्सी एक सत्तर। अब हाइट क्या है हमारी यहाँ पर बीस होगी, ये ये वाली बीस बीस सेंटीमीटर ही है, तो इतना हमारा हो गया क्वांटिटी फाउंडेशन में। अब इसके बाद है स्लोपिंग फ्लोर। तो स्लोपिंग फ्लोर यानी ये देखिए एक साइड में ढलान दिया हुआ है ताकि फ्यूचर में कभी सफाई करनी पड़े तो एक तरफ पूरा कचरा रहे तो वो साफ़ हो जाए। ठीक है, पंप वगैरह से जैसे भी हम निकालते हैं जो आते हैं, तो इधर साइड से डाउन रहेगा तो इधर से ही हम उसे वापस ले लेंगे। तो हमारा स्लोपिंग फ्लोर है, इसका एवरेज थिकनेस लेना पड़ेगा। इस साइड तो जीरो होगा, यानी कि टोटल यहाँ पर ट्वेंटी था, तो यहाँ पर अगर हम एक्स्ट्रा वाली बात कर रहे हैं, इस पोर्शन की बात कर रहे हैं, ये जो हमारा ट्रायंगुलर पोर्शन मिल रहा है, ठीक है, तो इधर का जीरो होगा, इधर का दस है, ठीक है, यहाँ पर देखिए दस लिखा हुआ है, तो इधर दस और जीरो का वो कर दिए तो पाँच सेंटीमीटर एवरेज निकाल दिए तो, तो आया जीरो पॉइंट जीरो फाइव। अब अंदर में ही सिर्फ होगा तो दो सौ है अंदर में ऐसे और नब्बे ऐसे हैं, तो दो सौ और नब्बे यानी two point zero zero, zero point nine zero और ये थिकनेस का मल्टीप्लाई कर दिया तो क्वांटिटी आ गया। इसके बाद है फर्स्ट क्लास ब्रिक वर्क, एक चार के रेशियो में septic tank पे लॉन्ग वाल, लॉन्ग वाल हमारी यही वाली लेंगे, तो अंदर से अंदर कितना है दो सौ, और इधर की थिकनेस फर्स्ट स्टेप की बात करेंगे तो इधर तीस और इधर तीस, तो लॉन्ग वाल हमारा कितना हो जाएगा दो साठ। ये देखिए मैंने यहाँ पर लिख भी दिया है दो सौ प्लस तीस प्लस तीस, तो दो सौ साठ हो गया। और थिकनेस थर्टी सेंटीमीटर, इसके पहले वाले क्वेश्चन में भी ऐसा ही आया था जब मैन होल अपन निकाल रहे थे। तो यहाँ पर जो है हाइट सिक्सटी सेंटीमीटर यहाँ से यहाँ तक का, ये देखिए दिया हुआ सिक्सटी, तो हमारी ये क्वांटिटी आ गई। नेक्स्ट है सेकंड स्टेप, सेकंड स्टेप में दो नंबर लॉन्ग वाल की ही बात चल रही है, ये ऊपर वाले स्टेप की। तो यहाँ पर अंदर से अंदर कितना है दो सौ, इधर का बीस और इधर का बीस, वही यहाँ पर भी मैंने लिखा है दो सौ बीस और बीस, तो दो सौ चालीस हुआ। और थिकनेस जो ब्रिड्थ है तो बीस सेंटीमीटर और हाइट जो है एक पंद्रह, एक पंद्रह हाइट कैसे है ये देखिए मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है। टोटल हमारा जो था यहाँ से यहाँ तक एक सौ चालीस है, उसके बाद ऊपर का ये तीस और ये पाँच, ये ऐड कर दिए तो हमारा कितना हो गया एक सौ पचहत्तर, और एक सौ पचहत्तर में से साठ माइनस कर रहे हैं कौन सा, ये नीचे वाला जो हमने फर्स्ट स्टेप में निकाल लिया ना सिक्सटी, वो सिक्सटी हम माइनस कर दे रहे हैं, तो हमारा एक सौ पचहत्तर आया, यही है सॉरी एक सौ पंद्रह आया, तो वन पॉइंट वन फाइव हो गया, इससे क्वांटिटी आ गई। अब नेक्स्ट है शॉर्ट वाल में, शॉर्ट वाल फिर फर्स्ट स्टेप में बात हो रही है तो हमारा शॉर्ट वाल कितना है, नब्बे ही है, अंदर से अंदर देखेंगे तो, तो हमारा नब्बे, थिकनेस थर्टी और सिक्सटी हाइट, वही जितनी हाइट थी ये वाली वही हाइट इसमें भी चलेगी, ठीक है। तो इसमें ये निकल जाएगा फिर दो नंबर नब्बे सेंटीमीटर जो लेंथ है दोनों में बराबर होगी, थिकनेस ट्वेंटी और थर्टी और ट्वेंटी हो जाएगी। फिर हाइट जितना ऊपर में थे उतना ही रहेगा, एक क्वांटिटी आ गई। अब नेक्स्ट है second class brick work in cement mortar soak pit में अपर पोर्शन में, ये जो ऊपर वाला पोर्शन है, ठीक है। तो इसमें जो है हमारा अपर पोर्शन का जो है, इसमें हमारा सर्कुलर सेक्शन है, तो हम पहले क्या है, ये देखिए एल की वैल्यू जो है मीन सरकम बोल रहा है, मीन सरकम मतलब मीन सरकमफेरेंस, तो हमारा सौ ये अंदर से अंदर है, और इसके बाद अगर हम इसका सेंटर निकालें तो दस सेंटीमीटर इधर आएगा और दस सेंटीमीटर इधर आएगा, यानी कि एक बीस हो जाएगा। वही चीज़ है पाई इंटू डाया, तो सरकमफेरेंस लेंथ पूरा ऐसे गोलाई में निकाल दिए ना अपन, ऐसे पूरा गोलाई में निकाल दिए तो पाई इंटू डाया होता है, तो पाई इंटू डाया से हमारा निकल गया इसका सरकमफेरेंस। और इसमें थिकनेस हमारी बीस सेंटीमीटर की है, हाइट पचास सेंटीमीटर यहाँ से यहाँ तक है, ये आ गया। इसके बाद लोअर पोर्शन ये नीचे वाला है, ठीक है, इसमें जो है हमारा pi into one point two zero, वही जैसे ऊपर में लिए थे एक मीटर अंदर से अंदर और दस सेंटीमीटर इधर का, दस सेंटीमीटर इधर का, इसका भी हाइट बीस सेंटीमीटर है और थिकनेस भी बीस सेंटीमीटर है, तो ये हो गया हमारी क्वांटिटी आ गई। फिर है अब देखिए बीच में जो ऐसा डैश डैश पोर्शन दिख रहा है, ठीक है, ये हॉरिजॉन्टल लाइन से जो दिखाया गया है, ये है ड्राई ब्रिक वर्क है। ड्राई ब्रिक वर्क अब क्या होता है थोड़ा सा समझिएगा, सोक पिट जिन्होंने देखा है तो वो समझ जाएंगे। तो जैसे हम जोड़ाई करते हैं कभी बीच बीच में होल रखते हैं, जैसे एक ब्रिक ये हुआ, दूसरा ब्रिक ये हुआ, इसके ऊपर ऐसा चलेगा और फिर एक ऐसा ब्रिक रखेंगे, ये ऐसे चलता जाता है ना, ये होल हो गया, यानी ये ब्रिक हुआ सॉलिड वाले, और ऐसे बीच बीच में हम क्या है होल रखते हैं ताकि जो है पानी पूरा सोख ले, ठीक है। तो ये यही वाला हमारा ड्राई ब्रिक वर्क होता है। इसको भी क्यूबिक मीटर में इसका अलग रेट होगा। तो हमारा यहाँ पर second class brick work soak pit जो है, सोक पिट में यहाँ पर हम निकाल रहे हैं ड्राई ब्रिक वर्क। तो ये पाई इंटू डाया, यही वाला इतना ही होगा, हंड्रेड अंदर से अंदर, दस सेंटीमीटर इधर का, दस सेंटीमीटर इधर का, तो एक बीस ये होगा। और इसकी भी ब्रिड्थ कितनी है, दीवार की मोटाई कितनी है, बीस सेंटीमीटर, और हाइट कितनी है, दो पचास, क्लियरली यहाँ पर मेंशन है। तो हमारा ये हो जाएगा ड्राई ब्रिक वर्क आ गया। इसके बाद है pre cast RC work finished smooth including steel reinforcement, सब कंप्लीट है हमें, यानी कि ऊपर का ये निकालना है स्लैब जो है, ठीक है। Roof cover slab of septic tank, septic tank का ऊपर वाला कवर यदि हम निकालें तो हमारा टोटल अंदर से अंदर कितना है, दो सौ, ठीक है, बीस सेंटीमीटर इस साइड की दीवार, यहाँ तक तो एटलीस्ट हमें कवर करना ही पड़ेगा, पूरी पूरी दीवार जहाँ तक है। तो ये दो बी, दो सौ अंदर से अंदर हो गया, बीस एक्स्ट्रा दोनों साइड में, ठीक ना। तो ये हो जाएगा हमारा दो सौ चालीस हुआ। और जो ब्रिड्थ है इसी प्रकार जो है नब्बे हमारा क्या है, चौड़ाई है, तो नब्बे चौड़ाई जो है हमारी इधर वाली और बीस इधर से और बीस इधर से, तो हमारा कितना हो गया, बीस इसमें भी ऐड हो जाएगा दोनों साइड से, तो चालीस, यानी नब्बे और चालीस एक सौ तीस ये हुआ। और जो हमारी थिकनेस है ये दिया हुआ है देखिए सा-, साढ़े सात सेंटीमीटर, तो zero point zero seven five इधर का हुआ। Roof cover slab of soak pit, अब यहाँ पर जो है हमारा, अ, सोक पिट का यही हमारा जो है pi into dia, sorry pi r square, pi d square upon four area निकाल लेंगे और उसमें थिकनेस का मल्टीप्लाई कर देंगे तो इतना क्यूबिक मीटर इसमें आ जाएगा। अभी एक सौ चालीस कैसे आया, एक मीटर अंदर से अंदर है, बीस सेंटीमीटर इधर का और बीस सेंटीमीटर इधर का, तो एक चालीस हो गया, ठीक है। इसके बाद जो है हमारा, अ, बेफल वाल, बीच में एक देखिए दीवार बेफल वाल है, इसका जो है हमारा चार सेंटीमीटर थिकनेस है और तीस और पंद्रह पैंतालीस सेंटीमीटर इसका हाइट है, चार सेंटीमीटर ब्रिड्थ है। अब इसकी लंबाई की बात होती है तो यहाँ से यहाँ तक रहेगा हमारा बेफल वाल, तो नब्बे और पाँच सेंटीमीटर इधर के दीवार में, पाँच सेंटीमीटर इधर के दीवार में, तब तो उसे सपोर्ट मिलेगा। तो हमारा ये एक मीटर, ये मैंने यहाँ पर लिखा भी है, ninety plus five plus five, तो हमारा यहाँ से क्यूबिक मीटर में यानी इतना क्यूबिक मीटर हमारा आरसीसी वर्क आएगा। इसके बाद हमारा है बारह M M cement plaster. Cement plaster जो है septic tank में होगा लॉन्ग वाल में, दो नंबर है लॉन्ग वाल, एक इस साइड की एक इस साइड की। लेंथ जो है अंदर अंदर कितना है दो सौ सेंटीमीटर और हाइट जो है एक सत्तर हमारा टोटल है ही, यहाँ से लेकर के तीस और ये एक चालीस, तो एक सत्तर हुआ। यहाँ पर वैसे होना चाहिए एक पचहत्तर, क्योंकि अपन ने जो ये देखिए यहाँ पर जो इधर ऊपर वाली हाइट थी हम लोगों ने कितना निकाला था, एक सौ पंद्रह निकाला था अभी थोड़ी देर पहले, तो ये साठ और एक पंद्रह यानी टोटल ब्रिक वर्क की जो हाइट है वो हमारी एक पचहत्तर आई है, ठीक है। तो ऐसे एक पचहत्तर लेके करना है, यहाँ पर एक सत्तर दिया है, इसको भी कर सकते हैं, ज़्यादा अंतर नहीं आएगा। देखिए पाँच सेंटीमीटर पे कितना फ़र्क आएगा, बहुत कम, ठीक है। तो शॉर्ट वाल में भी वही नब्बे है, अंदर से अंदर दो वाल है, नब्बे हाइट उतनी रहेगी, एक सत्तर दिया हुआ है, वैसे एक पचहत्तर होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा twenty M M plaster floor में होना है अब ये, ठीक है। ये हमारा वाल पे था इधर का, और इधर पे जो है फ्लोर में है, ठीक है। एक नंबर फ्लोर है, एक ही फ्लोर है हमारे पास, दो डायमेंशन, दो अंदर से अंदर दो और नब्बे दिया हुआ है, दिख रहा है, तो इससे स्क्वायर मीटर आ जाएगा। पचास एम एम साइज़ के ब्रिक एग्रीगेट जो है सोक पीट में बाहर की ओर और नीचे की ओर, ठीक है, बॉटम ऑफ सोक पीट दो है हमारा, पाई इंटू एक सौ पचपन, तो एक सौ पचपन जो है हमारा क्या, यहाँ पर क्या निकाल रहे हैं अपन, सरकमफ्रेंस निकाल रहे हैं, तो पाई इंटू डाया, तो डाया की वैल्यू यहाँ पर देखिए सौ, यहाँ पर समझिएगा अंदर से अंदर सौ है, फिर ये बीस, ये बीस, एक चालीस हुआ। उसके बाद इसके सेंटर से हमें चाहिए तो साढ़े सात इधर का, साढ़े सात इधर का, यानी पंद्रह ओवरऑल हमने ऐड कर दिया है, तो एक पचपन आया है। और इंटू ब्रिड्थ जो है पंद्रह सेंटीमीटर मोटाई है, हाइट ढाई मीटर तक है ये हमारा यहाँ से यहाँ तक। इसके बाद हमारी ये क्वांटिटी आ गई बॉटम ऑफ सोक पीट, ये नीचे वाला जो है इसका देखिए यहाँ पर दिया हुआ है डाया कितना वन पॉइंट ज़ीरो वन दिया है, ये वन पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो ही होना चाहिए मेरे समझ से, तो यहाँ पर ये ज़्यादा अंतर नहीं आ रहा, देखिए zero point one five seven ऐसे कुछ आ रहा है और यहाँ पर सिक्स दिया हुआ है, तो जीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री का अंतर आता है, जीरो पॉइंट वन लेते हैं तब, और वन, सिर्फ वन लेंगे तो zero point five one five seven आएगा, यानी पॉइंट ज़ीरो थ्री, बहुत कम डिफरेंस आ रहा है। तो इसको चाहे आप इतना लीजिए, मेरे हिसाब से तो वन पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो लीजिए तो कोई कन्फ्यूज़न नहीं होगा, क्योंकि ये इसमें बुक में पता नहीं कहाँ से बढ़ा दिया है। तो इधर पे हमारा ये क्वांटिटी आ गई, हमारा नीचे का जो ब्रिक एग्रीगेट है, ठीक। इसके बाद है कोर्स सैंड, आउटर में कोर्स सैंड भरेंगे, इसमें डाया जो है एक पचासी, इसी प्रकार जो है हमारा इसमें देखिए कोर्स सैंड ये बाहर वाला है, ठीक ना। तो यहाँ पर ये हमारा अंदर था एक मीटर, बीस बीस चालीस, और इधर का तीस, एक सत्तर, और इधर का साढ़े सात, साढ़े सात यानी पंद्रह, तो पंद्रह पचासी हो जाएगा। पाई इंटू डाया कर देंगे, पंद्रह सेंटीमीटर मोटाई है, ढाई मीटर हाइट तक भरेंगे तो ये हमारा क्वांटिटी आ गई। आयरन फुट स्टेप्स सोलह एम एम डाया बार के हमें निकालने हैं, तो इसे काउंट कर लेंगे, वन टू थ्री फोर, तो ये फोर नंबर्स हो गया डायरेक्ट। इसके बाद है हंड्रेड एम एम डाया का एस डब्ल्यू पाइप जो है, जॉइंटिंग एक थ्री सीमेंट मोटर जो भी है, inlet from latrine to septic tank के लिए थ्री मीटर, ये देखिए दिया हुआ है तीन सौ centimetre long, S W pipe hundred M M तीन सौ सेंटीमीटर लॉन्ग, तो तीन मीटर की ये हो गई। Outer end from septic tank to soak pit, ये इस साइड वाली, यहाँ से लेकर के आउटर एंड से लेकर के यहाँ तक का जो है ये दिख रहा है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक का जो है हमारा थ्री हंड्रेड है। तो अब हमें जो है इधर की ओर अंदर की तरफ और इधर भी अंदर की तरफ, तो हमें यहाँ पर तीस सेंटीमीटर एक्स्ट्रा लेना है।
तीस सेंटीमीटर एक्स्ट्रा कैसे लेना है, देखिए यहाँ पर जो है हमारा तीन मीटर यहाँ से यहाँ तक है, इधर का जॉइंट देखिए यहाँ दिख रहा है, इसमें जॉइंट जो हुआ है, और इधर का जॉइंट जो है ये यहाँ दिख रहा है। इसका मतलब लगभग पंद्रह इसमें और पंद्रह इसमें, तो तीस सेंटीमीटर एक्स्ट्रा जो है हम लेके चलेंगे। तो हमारा तीन और तीन तीस छत्तीस रनिंग मीटर में हमारी पाइप आ गई। उसके बाद ये हमारा है S W T hundred M M dia with one lakh forty centimetre, एक टी है इधर वाली, ये है ना, ये देखिए टी शेप का एक जॉइंट है, इसको हम लेंगे एक नंबर, डायरेक्ट स्पेसिफिकेशन से डायरेक्ट नंबर में ही आ जाएगा। S W bend hundred M M dia का, इधर वाला इस साइड का एक बेंड हमें लेना है ना, ताकि जो हमारा इधर से मटेरियल पानी जो आएगा वेस्ट वाटर, ये यहाँ से डायरेक्ट नीचे की तरफ गिरे, अदरवाइज ये डायरेक्ट इधर चला गया, मान लीजिए कभी प्रेशर से आया और इस दीवार पे पड़ेगा तो क्या होगा, यहाँ पर हमारा ड्राई ब्रिक वर्क है तो हो सकता है इस यहाँ पर मिट्टी या फिर ब्रिक वर्क को हमारे कमज़ोर कर दे, इरोड कर दे, तो इसके लिए हम जो है यहाँ पर ताकि जो है नीचे डायरेक्ट गिरे, ठीक है। तो हमारा ये एक नंबर का ये भी हो गया। इसके बाद है fifty M M C I का वेंटिलेशन पाइप। वेंटिलेशन पाइप देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है टू एम एम हाई लिखा है, तो ये मिस प्रिंट है, टू मीटर हाई होगा, ठीक है। तो हमारा यहाँ पर जो है फिफ्टी एम एम का सी आई यानी कास्ट आयरन पाइप जो है ये दो मीटर हाइट का है, ये भी रनिंग मीटर में आता है। इसके बाद ऊपर में एक हम काउल लगाएंगे, तो सी आई काउल एक वेंटिलेटिंग पाइप के ऊपर फिफ्टी एम एम डाया का एक नंबर ये भी आ गया हमारा। यहीं पर estimate ये वाला कंप्लीट हुआ। इसके बाद तो हमें क्या इसका अब्स्ट्रैक्ट बनाना है, तो अब्स्ट्रैक्ट में मैं समय नहीं लूँगा आप लोगों का। देखिए क्या है कि एब्स्ट्रैक्ट हम हर क्वेश्चन में वही बनाते हैं जो हमारा आइटम है, क्वांटिटी, यूनिट, रेट जो भी है, रेट कैसा है, परसेंट के है, पर पीस है, पर मीटर है, पर क्यूबिक मीटर है, तो उसके हिसाब से जो है हम मल्टीप्लाई करेंगे और हम अमाउंट आ जाएगा हमारा। उसके बाद फाइव परसेंट ऐड हम इसमें करते हैं, इसके बाद हमारा जो है टोटल अमाउंट आ जाता है। तो इसको आप लोग कर लीजिएगा। चलिए थैंक यू.